जर्मनी में इसलाम को लेकर एक स्टडी में बड़ा खुलासा हुआ है इसमें चेताउनी दी गई है कि जर्मन स्कूलों में इसाई बच्चे इसलाम स्विकार कर रहे हैं ऐसा इसलिए क्योंकि इसाई छात्र बाहरी लोगों की तरह खुद को महसूस करते हैं और इसमें शामिल होने की कोशिश करने के लिए बेताब रहते हैं जर्मन टैबलोड बिल्ड के मताबिक एक स्टेट सेक्योरिटी आफिसर ने कहा बड़ी संख्या में जर्मन बच्चों के माता पिता काउंसलिंग सेंटर्स की ओर आ रहे हैं क्योंकि इसाई बच्चे धर्म परिवर्तन करना चाहते हैं ऐसा इसलिए ताकि वे बाहरी ना लगें डेली मेल की रिपोर्ट की मताबिक जर्मनी के राज लोवर सेक्सोनी के क्रिमिनल रिसर्च इंस्टिटूट ने एक अध्यन में पाया कि सर्वे में हिस्सा लेने वाले सरसट दसमलो आठ फीजदी चात्रों का मानना है कि कुरान जर्मनी के कानूनों से ज़्यादा महत्पूर है इसमें से 45.6 फीजदी सोचते हैं कि इसलामिक धर्मतंत्र सरकार का सबसे अच्छा रूप है बर्लिन या फ्रेंक्फूर्ट जैसे बड़े शहरों के कई स्कूलों में मुस्लिम बच्चों की संख्या 80% से जादा है एक्सपर्ट का दावा है कि पिछले आठ वर्षों में हुआ माइग्रेशन इसका सबसे बड़ा कारण है जर्मनी के इन स्कूलों में पढ़ने वाले कई मुस्लिम चात्र सीरिया, अफगानिस्तान और इराक के कट्टर धार्मिक परिवारों से आते हैं जहां लोग कुरान की ओर से निर्धारित नैतिक्ता और कानूनों के मताबिक रहते हैं स्टेट सिक्योर्टी आफिसर ने कहा जब स्कूल में लड़कियां काफी पश्चमी व्यवहार करती हैं जैसे सिर्व नढखना या लड़कों से मिलती हैं तो मुस्लिम पुरुष चात्रों को लगता है कि उन्हें उनके सम्मान की रक्षा करनी है वो लड़कियों को एक कट्टर मुस्लिम की तरह व्यवहार करने की चेतावनी देते हैं इसके अलावा गैर मुस्लिम चात्रों पर अलग थलग होने से बचने का भी दबाव बना रहता है उन्हेंने आगे कहा कि लड़कियों को कुरान के नियमों का पालन सुनिश्चित कराने के प्रियास में पुरुष मुस्लिम चात्र कई बार बहुत खतरनाक और हिंसक दिखाई देते हैं इस कारण स्कूलों में पैरलल सुसाइटी उभरती हुई देखी जा सकती है क्योंकि मुस्लिम चात्र प्रुमुक भूम का निभाते हैं एक्सपर्ट्स ने कहा अगर गर्मियों में बहुत सारे श्रणार थी बच्चे फिर से स्कूल में आते हैं तो इस्थिती और भी विस्फोटक हो जाएगी नए अध्यन के लिए शोदकरताओं ने लोर सैक्सोनी में 308 मुस्लिम चात्रों से धर्म और शासन पर उनके द्रिश्टकोंड पर धेर सारे सवाल पूछे 51.5% बच्चों ने कहा कि केवल इसलाम हमारे समय की समस्याओं को हल करने में सक्षम होगा जबकि 36.5% का मानना है कि जर्मन समाच को इसलामी नियमों के अनुसार ज्यादा बदलना चाहिए NBT Online की रिपोर्ट